ऐसे ब्रह्मज्ञानी पुरुषों को हाथ जोड़कर नमन करके बोले भैया झुको भागो, बीच में लिंक मिस हो जाएगा, कॉन्सेप्ट मिस हो जाएगा, फिर तुम लिखोगे रिपीट रिपीट रिपीट। तो यह वो लोग होते हैं जो क्लास को ढंग से नहीं देखते। ऐसे लोगों का कभी भी सिलेक्शन नहीं होता। अगर आपको पढ़ना है कंसिस्टेंटली पढ़िए रोज। अगर आप 4 घंटे भी रोज पढ़ते हैं, 5 घंटे भी रोज पढ़ते हैं, it has a greater effect rather than studying 7 hours for one day then taking a break for 2 days। तो अपने आप को स्वयं को नहीं बदलेंगे तो फिर दोबारा बैकलॉग क्रिएट हो जाएगा, फिर ये उससे अगली क्लास में जाएंगे, फिर वहां जाकर वापस रीस्टार्ट करेंगे। तो ऐसे लोग सिर्फ रीस्टार्ट ही करते रहते हैं। तो ध्यान रखिए, भटकिए मत, भटकिए मत। सफलता के 7 नियम आज हम आपको 7 प्रिंसिपल्स ऑफ सक्सेस देने वाले हैं, और आपको इन 7 प्रिंसिपल्स देने के बाद मुझसे वादा करना है कि आप अपनी तैयारी के दौरान इन 7 नियमों का जरूर जरूर पालन करेंगे। अगर आपने एक भी नियम बीच में छोड़ दिया तो सफलता आपके हाथ से निकल जाएगी। तो पहली चीज, आपको सबसे पहले मुझसे प्रॉमिस करना होगा कि जो मैं 7 प्रिंसिपल, जो मैं 7 नियम बताने वाला हूं, इन नियम को आप जरूर जरूर पालन करेंगे। सबसे पहला नियम, टीचर पर विश्वास ना करें। पहला नियम क्या है? टीचर पर बिल्कुल विश्वास ना करें। टीचर पर विश्वास नहीं करना है। जल्दी से लिखो क्या करना है, टीचर पर विश्वास नहीं करना है। टीचर पर बिल्कुल भी विश्वास ना करें। टीचर पर करना है तो अंधविश्वास करें। क्या करें? अंधविश्वास, अंधा विश्वास करें टीचर पर। टीचर पर विश्वास नहीं करना, विश्वास से काम नहीं चलेगा, अंधविश्वास से काम चलेगा। अगर आज मैंने बोला कि आपको आज भरी दोपहरी में घर के बाहर 2 बजे गेट, अपने घर के बाहर गेट के बाहर 2 बजे चिलचिलाती धूप में 5 मिनट के लिए खड़ा होना है, तो आप उस समय यह सवाल मत पूछिएगा, यह मत सोचिएगा सर ने ऐसा क्यों कहा, इससे आईआईटी में सिलेक्शन का क्या रिलेशन है, क्या धूप में खड़े होने से कुछ हो जाएगा, सर फालतू में बोल रहे हैं, बकवास बात है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। नहीं, इस हद तक विश्वास करिएगा सर ने कहा है कोई ना कोई तो कारण जरूर होगा, क्योंकि सर जितनी हमारी एज नहीं, सर उससे ज्यादा का एक्सपीरियंस रखते हैं। हम तो आज पहली बार आईआईटी की तैयारी कर रहे हैं, ना जाने सर के साथ में कितने लोग आईआईटी तक पहुंच चुके हैं। क्या ये बात क्लियर है? तो आप हम पर विश्वास बिल्कुल ना करें, विश्वास से काम नहीं चलेगा, आपको करना है अंधविश्वास। यानी जो हमने कहा, जैसा हमने कहा, अपनी बुद्धि मत लड़ाइए। आपको बुद्धि कहां लड़ानी है? क्वेश्चंस के साथ। आपको बुद्धि लड़ानी है होमवर्क के साथ। आपको बुद्धि लड़ानी है कॉन्सेप्ट के साथ। आपको बुद्धि इसमें नहीं लगानी सर मैं ये हरी पीली गुलाबी नीली है ना सर वो किताब कर लूं, सर यह किताब कर लूं, सर वो किताब कर लूं। नहीं, जो टीचर बता दे, जितना टीचर बता दे उतना करते चले जाओ, उतने पे सिलेक्शन हो जाता है। और भाई गारंटी देकर कह रहा हूं, उतने तक पे रैंक 1 आ जाती है। भाई आई हुई है, प्रमाणित है, आई हुई है। अगर कोई तुम में से ऐसा हो नहीं सर हमें तो 1 नहीं, हमें तो और भी ऊपर चाहिए, हमें 1 नहीं, हमें तो -2 रैंक चाहिए, तो बात अलग है, लेकिन 1 तक आ जाती है। फिर अगला, स्पीड और कंटेंट पर ज्ञान ना दे। ऐसे बहुत सारे ब्रह्मज्ञानी ब्रह्म पुरुष हमारे क्लासेस में आते हैं जो बार बार कहते हैं please speed up, level up, sir ये तो बहुत आसान है, थोड़ा अच्छे लेवल के क्वेश्चन कराइए। भाई आपको सिर्फ एक बात बता दूं, ज्ञान ना दे, आप ज्ञान लेने का काम करें, है ना। अगर आप ज्ञान देने का काम करेंगे तो आप यहां आके खड़े हो जाओ, फिर मैं वहां जाके बैठ जाता हूं जहां आप बैठे हो, तो ज्यादा अच्छा यह होगा स्पीड और कंटेंट पर कोई ज्ञान ना दे। I am not open to it, let me tell you straight up in the face, I am not open to it. Sir तेज चलिए, सर प्लीज स्पीड बढ़ाइए, सर क्वेश्चन कराइए, सर थ्योरी बहुत हो गई, क्वेश्चन कराइए, क्वेश्चन कब होंगे, ये चैप्टर कब खत्म होगा। ऐसे ब्रह्मज्ञानी पुरुष आपको आपके बीच में देखते हैं तो अक्सर मिल जाएंगे। ऐसे ब्रह्मज्ञानी पुरुषों को हाथ जोड़कर नमन करके बोले भैया झुको भागो, यही करिएगा, यही करिएगा, ऐसे लोगों का बहिष्कार करिएगा। इसलिए स्पीड और कंटेंट पर बिल्कुल ध्यान, बिल्कुल भी ज्ञान नहीं देना है। टीचर को पता है वो कैसे चल रहा है, कैसे चलना है, किस तरह से चलना है, किस कॉन्सेप्ट में कितना समय लगाना है, किस कॉन्सेप्ट में ज्यादा समय लगाना है, कब क्वेश्चन कराने, कब थ्योरी करानी है। भाई इसके अलावा कोई ज्ञान देने की कोई जरूरत नहीं है। फिर इसके बाद पूरे फोकस के साथ क्लास अटेंड करें, ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है। कई लोग ऐसे होते हैं जो घर में बैठे हैं, घर में बैठे तो जरूर हैं, क्लास जरूर देख रहे हैं लैपटॉप पर, मोबाइल पर, अपने कंप्यूटर पर, लेकिन उनकी नजर गेट पर है। मोनू घर में कुत्ते आ गए, जरा गेट बंद करियो मोनू, मोनू गेट बंद करना, कुत्ते आ गए घर में। मम्मी जरा एक कप चाय देना मम्मी। हाँ सर तो हम कहाँ थे? सर ये समझ में नहीं आ रहा, प्लीज रिपीट। सर समझ में नहीं आ रहा, प्लीज रिपीट। कहां से समझ में आएगा जब तू वहां गेट बंद कराता फिर रहा है कुत्तों के ऊपर, वहां पर मम्मी से चाय मांग रहा है, बिस्किट मांग रहा है, और फिर इतने देर में वहां तूने कुछ सेकंड बताया, यहां कुछ सेकंड बताया, फिर तू वापस लेक्चर पर आया तो बीच में लिंक मिस हो जाएगा, कॉन्सेप्ट मिस हो जाएगा, फिर तुम लिखोगे रिपीट रिपीट रिपीट। तो यह वो लोग होते हैं जो क्लास को ढंग से नहीं देखते। तो मेक it a rule, आप अगर ऑनलाइन में ऑफलाइन का मजा लेना चाहते हैं, बिल्कुल आएगा क्लास के अंदर, लेकिन उसके लिए आपको अपने पेरेंट्स को बोलना पड़ेगा। क्या पेरेंट्स को बोलना पड़ेगा कि जब मेरी क्लास हो, आप मान लीजिए मैं उस वक्त घर नहीं हूं, मैं बाहर पढ़ने के लिए गया हूं, उस वक्त मैं घर पर नहीं हूं, उस वक्त मम्मी कहे ये काम कर दो, मम्मी कहे वो काम कर दो, हाथ जोड़ो और बोलो मम्मी माफ करो अभी तो मेरा क्लास है। ये बात चाहो तो मम्मी को भी सुना दो, क्योंकि जिस दिन तुम सिलेक्ट होगे उस दिन मम्मी और पापा सच में बिल्कुल भी बुरा नहीं मानेंगे जब तुम कहोगे मेरी क्लास है, मैं अभी सिर्फ क्लास के अलावा कोई और काम नहीं करने वाला, बल्कि इसमें तो मम्मी और पापा और खुश होंगे, और खुश होंगे। जिस दिन तुम सफल हो जाओगे उस दिन वो तुम्हारी पीठ थपथपाएंगे, गौरवान्वित महसूस करेंगे अपने आप को। इसलिए अगर थोड़ा बहुत नाराज हो भी जाए, कर दो नाराज, कोई फर्क नहीं पड़ता। बोलो सर ने बोला है हमारे कि आप नाराज हो जाओ, मैं कोई काम नहीं कर रहा, मुझे मेरी क्लास करनी ही करनी है और अटेंटिवली करनी है। बात क्लियर हो गई? तो पूरा फोकस के साथ क्लास करें, यानी कि क्लास को बिल्कुल ऐसे करना है जैसे आप ऑफलाइन में पढ़ रहे हैं, आप घर में नहीं हैं। बिल्कुल भी आपका अटेंशन स्पैन हटना नहीं चाहिए। Make it a point. तो पहला पॉइंट क्या हुआ, टीचर पर विश्वास नहीं, अंधविश्वास करिएगा, स्पीड और कंटेंट पर ज्ञान बिल्कुल नहीं दीजिएगा, और क्लास को यही समझते हुए करना है कि आप ऑफलाइन क्लास में हैं। याद करिए ऑफलाइन क्लास में जब आप पढ़ रहे हैं और अगर आपको ऑफलाइन क्लास में कहीं बाहर जाना हो जरूरी भी, तब भी आप वहां बैठे रहते हैं, क्लास पूरी करते हैं, उसके बाद आप कहीं कोई काम होता है वो निपटाते हैं। तो बिल्कुल वही वाली डिसिप्लिन आपको ऑनलाइन क्लासेस में भी रखनी पड़ेगी। फिर इसके बाद में कभी भी अपने आप को किसी से कंपेयर मत करना, ये सबसे बड़ा दिक्कत होती है। बच्चे अक्सर अपने आप को दूसरे से कंपेयर करते हैं। सर मैं तैयारी कर रहा था, मेरे साथ में मेरे पड़ोस में मेरा एक दोस्त है, वह भी तैयारी कर रहा था, इस टेस्ट में सर मेरे 100 में से 80 आए, उस बेचारे के 60 आए। या फिर सर इस टेस्ट में मेरे 100 में से 50 आए और मेरे साथ में एक दोस्त और तैयारी कर रहा था, उसके 100 में से 90 आए। क्या मैं नालायक हूं, क्या मुझे चीजें समझ में नहीं आती? वो अपने आप के सेल्फ एनालिसिस में पड़ जाते हैं दूसरे से कंपेयर करके। तो एक चीज ध्यान रखिए, अपने आप को किसी से कंपेयर बिल्कुल मत करिए। You are unique and you can do everything. मैं तुम्ही से बात कर रहा हूं, तुम्ही से। Each and every one of you is unique और वह जो चाहे जिंदगी में वो पा सकता है। बस जरूरत है थोड़ी डिसिप्लिन की, अपने ऊपर सेल्फ फेथ की, और एक सेल्फ फेथ के साथ साथ अपने आप में कोई सेल्फ डाउट ना आने दे। क्या भगवान ने मुझे कम बुद्धि दी है, क्या मेरी बुद्धि थोड़ी मोटी है, मुझे समझ में नहीं आता, इस तरह के ख्याल मन में ना आने दे। एक चीज याद रखें, ना किसी से प्रतिस्पर्धा, ना किसी से होड़, मेरी अपनी मंजिल मेरी अपनी दौड़। ध्यान रखिएगा, ना किसी से प्रतिस्पर्धा, ना किसी से कंपटीशन, ना किसी से प्रतिस्पर्धा, ना किसी से होड़, मेरी अपनी मंजिल मेरी अपनी दौड़। कहने का मतलब है दिन पर दिन कॉम्पीट करना है तो सिर्फ अपने आप से कॉम्पीट करिए। जैसे आप आज हैं कल इससे बेहतर होने चाहिए और परसों उससे भी ज्यादा बेहतर होने चाहिए। So you should gradually, gradually improve yourself so that one day you become the best version of what you are. ध्यान रखिएगा, क्या बोला मैंने, ध्यान रखिएगा, आज जो है कल इससे बेहतर और परसों उससे भी ज्यादा बेहतर होने चाहिए, ताकि आप ग्रेजुअल अपने आप को ऐसे इंप्रूव करते करते you become the best version of what you are and what you can be. So remember that. फिर इसके बाद पांचवा, कंसिस्टेंसी। कंसिस्टेंसी सबसे इंपॉर्टेंट है, कंसिस्टेंसी। आपने कई लोगों को देखा होगा कंसिस्टेंसी नहीं होती। क्या होता है, एक दिन पढ़ लेंगे 7 घंटे, एक दिन, फिर उसके बाद 2 दिन गायब, कुछ नहीं करेंगे, आराम करेंगे, फिर उनमें करंट आएगा, फिर 7 दिन पढ़े, फिर 7 घंटे पढ़ेंगे, फिर 3 दिन आराम करेंगे। ऐसे लोगों का कभी भी सिलेक्शन नहीं होता, ऐसे लोगों का कभी भी सिलेक्शन नहीं होता। अगर आपको पढ़ना है कंसिस्टेंटली पढ़िए रोज। अगर आप 4 घंटे भी रोज पढ़ते हैं, 5 घंटे भी रोज पढ़ते हैं, it has a greater effect rather than studying 7 hours for one day, then taking a break for 2 days, then studying for 7 hours a day and then taking a break for 3 days. This will never make such an effect as a consistent studying of 5 hours daily will have on your future. तो इसलिए ध्यान रखिएगा, इसलिए ध्यान रखिएगा कि आपको कंसिस्टेंट रहना है। एक टाइम टेबल बना के चलिए, रोज उसको डिसिप्लिन्ड वे में फॉलो करिए। बीच बीच में ऐसे भी दिन आएंगे जब आपके, देखिए 2 साल आपको तपस्या करनी है, ये मान के चलिएगा 2 साल आपको तपस्या करनी है। ये कोई पढ़ाई नहीं, यह कोई कंपटीशन नहीं, एक तरीके की तपस्या है। बीच बीच में मैं ये नहीं कहता कि आप ब्रेक मत लीजिए, बिल्कुल ब्रेक लीजिए, लेकिन ऐसे समय में ब्रेक लीजिए जब क्लासेस ना हो, जब वर्कलोड थोड़ा कम हो। कभी भी वर्कलोड ज्यादा है, बीच में ऐसे ही मौके आएंगे जहां आपके किसी रिलेटिव की शादी होगी या आपके घर में कई लोग घूमने जा रहे होंगे, तब उस वक्त आपको यह डिसाइड करना है कि आपकी प्रायोरिटी क्या है। आपकी प्रायोरिटी आपका फ्यूचर है या वो शादी अटेंड करना है, आपकी प्रायोरिटी आपका फ्यूचर है या फिर वो घूमने जाना आपकी ज्यादा प्रायोरिटी है। तो यह चीजें आपको अपने आप डिसाइड करनी पड़ेंगी। एंड I think आप छोटे जरूर हैं but you are mature enough to know what are the consequences that you may have by doing those things which you are not supposed to do. यानी वो चीजें जो आपको नहीं करनी चाहिए, अगर आप वो चीजें करते हैं तो आपको पता है उसके परिणाम क्या क्या हो सकते हैं। इसलिए ध्यान रखिएगा, इसलिए यह बात ध्यान रखिएगा। अब देखिए बहुत सारे बच्चे आ गए, यह बताओ कि पढ़ाओगे कि नहीं, बहुत सारे आ गए। देखो देखो मैंने कहा था ना स्पीड और कंटेंट पर देख रहे हैं, आपको दिख रहे होंगे बहुत सारे ऐसे यहाँ बीच बीच में लोग आपको दिखाई दे गए होंगे जो बार बार यही कहेंगे कि आप पढ़ाओगे कि नहीं। भैया थोड़ा तो वेट कर लें, चीजें सही हो जाएंगी, थोड़ा समझ लो। आपको लग रहा है ये सब बकवास चीजें हैं, ये सब फालतू की चीजें हैं जो सर बता रहे हैं। पढ़ने वाले बच्चे मेरी बात ध्यान से सुने, एक एक पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। आप इन सातों के सातों पॉइंट्स को जहां पढ़ते हैं वहां लिखकर चिपका लें, कहीं ना कहीं चिपका लें, ताकि ये चीजें आपके नजरों के सामने रहें और आपको पता चलता रहे कि आप इन सात नियमों का पालन कर रहे हैं या नहीं। अगर आप इनमें से कोई भी नियम चूक रहे हैं तो सच मानिए you are moving away from your success. फिर इसके बाद कंसिस्टेंसी में ध्यान रखें, ना हारना जरूरी है ना जीतना जरूरी है। जिंदगी के खेल के मैदान में सिर्फ कंसिस्टेंट रहना जरूरी है। ध्यान रखिएगा, एक वाक्य बोल रहा हूं, इसे मन में बसा लीजिएगा, सफल होगा वही जो आखिर तक लगा रहेगा कहीं, सफल होगा वही जो आखिर तक लगा रहेगा कहीं। आप में से बहुत सारे बच्चे, आप देखना बीच में ऐसे बहुत सारे बच्चे होंगे जो कहेंगे अब मुझसे नहीं हो पा रहा है, टूट गया हूं मैं, अब नहीं हो पा रहा है, बहुत मुश्किल है, मैं jee की प्रिपरेशन छोड़ रहा हूं। ऐसे कायर लोग मैदान छोड़कर बहुत सारे हैं जो भाग जाएंगे, वो टिके नहीं रहेंगे। ध्यान रखिएगा, चाहे सर्कमस्टांसेस जिंदगी में कितने भी मुश्किल आए, जीत उसी की होती है जो टिका रहता है, जो एक बार गिरने के बाद फिर दोबारा से कपड़े झाड़कर खड़ा होता है और फिर दोबारा लड़ने के लिए तैयार होता है जिंदगी से। तो इसी तरीके से आपको कहीं पर भी हार नहीं माननी है और ध्यान रखिएगा मैं आपको हारने भी नहीं दूंगा, ना मानसिक रूप से ना शारीरिक रूप से, ठीक है, मैं आपको हारने भी नहीं दूंगा। आप इस प्रिपरेशन के दौरान हर कदम, हर लम्हा, हर पल आप मुझे अपने पास, अपने साथ पाएंगे। आपको जो दिक्कतें आएंगी, आप सच मानिए किसी जादुई तरीके से मुझे आपको क्या दिक्कतें आ रही हैं वो शायद मुझे यकायक पता चल जाएंगी। ये कह लीजिए कि क्योंकि इतने साल हो गए हैं तो हमें पता है कि किस तरह से बच्चे को क्या दिक्कतें आती हैं, ये डेफिनेटली हमें थोड़ा सा पहले से मालूम होता है। यह चीज आप लेक्चर्स के दौरान महसूस भी करेंगे। तो कंसिस्टेंसी is very important. भटकने से बचें, नेगेटिव लोगों से दूर रहें, भटकने से बचें। बहुत सारे बच्चे भटकते रहते हैं। आज ये नया बैच आया तो इस बैच को ज्वाइन कर लेते हैं। आपने देखा होगा अक्सर पहले एक बैच में पढ़ रहे, वहां पे कुछ थोड़ा सा बैकलॉग हो गया। क्यों बैकलॉग क्यों बना?
आपके डिसिप्लिन ना होने के कारण। जब आप डिसिप्लिन नहीं होते हैं तो बैकलॉग बनता है, बैकलॉग बनता है तो वो बैकलॉग बढ़ता जाता है। फिर इनको लगता है कि अब अगली क्लास में जाने पर let us restart, अब नई शुरुआत करते हैं, नई शुरुआत करते हैं, फिर वहां ये पढ़ते हैं। लेकिन नई शुरुआत करने से कुछ नहीं होता, जब तक आप अपने आप को स्वयं को नहीं बदलेंगे तो फिर दोबारा बैकलॉग क्रिएट हो जाएगा, फिर ये उससे अगली क्लास में जाएंगे, फिर वहां जाकर वापस रीस्टार्ट करेंगे। तो ऐसे लोग सिर्फ रीस्टार्ट ही करते रहते हैं। तो ध्यान रखिए, भटकिए मत, भटकिए मत। ये टीचर अच्छा है, वो टीचर अच्छा है, इसके पढ़ने सिलेक्शन होगा, उसके पढ़ाने सिलेक्शन होगा, वहां पढ़ ले तो ज्यादा अच्छा होता, हैंडपंप उखाड़ देते, वहां पढ़ लेते तो और अच्छा हो जाता। ध्यान रखिएगा, पढ़ाने से सिलेक्शन नहीं होता, सिलेक्शन सिर्फ और सिर्फ पढ़ने से होता है। सबसे ज्यादा जो इंपॉर्टेंट है, आप टेबल चेयर पर बैठकर खुद कितनी पढ़ाई करते हैं, खुद कितना कॉन्सेप्ट को समझते हैं, यह ही आपके सिलेक्शन को डिसाइड करता है। तो जो लोग सिर्फ टीचर्स को कंपेयर करते रहते हैं, प्लेटफॉर्म्स को कंपेयर करते रहते हैं, जिनको लगता है यहां पढ़ लें उसकी वजह वहां पढ़ लेते तो क्या हो जाता पता नहीं, हैंडपंप काट देते, तो उस तरह के लोग जिंदगी में कभी भी कुछ नहीं कर पाते, कुछ भी नहीं कर पाते। Let me tell you straight in the face. मैं देखता हूं बच्चों के बीच में डिबेट चलती रहती है, ये अच्छा है वो बुरा है, वहां पढ़ लो। अब पहले तू पढ़ ले, वो ज्यादा अच्छा है। टीचर के प्रोफाइल कंपेयर करने से अच्छा तू पढ़ ले भाई, तू पढ़ लेगा तेरा ज्यादा अच्छा हो जाएगा, rather than getting into the debates. तो इसलिए भटकिए मत, भटकने से बचें, बिल्कुल मत भटकें। जो टीचर कह रहा है बस वही करते चलें। मेरा दोस्त वह किताब कर रहा है, सर मैं भी वह किताब करना शुरू कर दूं। सर मेरा मौसी का लड़का सर वो बता रहा था वो वाली किताब कर ले बहुत अच्छी है, तो सर क्या मैं वो किताब कर लूं? फिर मौसी के लड़के से ही पढ़ लो या फिर अपने दोस्त से ही पढ़ लो, फिर टीचर तो फालतू है, टीचर क्यों खड़ा है यहाँ पर? तो ऐसे लोग जो सिर्फ भटकते रहते हैं, लोगों से राय लेते फिरते हैं, उनको वो कहीं नहीं पहुंचते मंजिल पर। क्यों? जब आप 100 लोगों से राय लोगे, सब लोग अलग अलग रास्ते बताएंगे। यूट्यूब वाले भैया कुछ बताएंगे, यूट्यूब वाली दीदी कुछ और बताएंगी, साथ में रहने वाला पड़ोसी कुछ और बताएगा, मौसी का लड़का कुछ और बताएगा, मामा का लड़का कुछ और बताएगा, सब लोग अलग अलग राह बतलाएंगे। ये सबकी सुनेंगे लेकिन अपने टीचर की नहीं सुनेंगे, अपने टीचर की नहीं सुनेंगे। इसलिए बाकी चीजों को से कान बंद कर लें बिल्कुल, ना यूट्यूब वाले भैया की, ना यूट्यूब वाली दीदी की, ना मौसे के लड़के की, ना मामा के लड़के की। क्यों की? उसका कारण बताता हूं क्या है। उसका कारण यह है, जो चीज उनके लिए काम करी जरूरी नहीं वही चीज तुम्हारे लिए भी काम करे। एक आदमी का बुखार सिर्फ क्रोसिन खाकर ठीक हो गया, लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि तेरा बुखार भी क्रोसिन खाकर सही हो जाएगा। क्या पता मलेरिया हो, क्या पता किसी और कारण से इंफेक्शन हो। तो कहने का मतलब है जो दवाई उन पर काम की जरूरी नहीं वही दवाई आप पर भी काम करे। जो यूट्यूब वाले भैया, जो यूट्यूब वाली दीदी बता रही हैं, जो उनको सही लगा उन्होंने अपने वक्त में वह किया, वह जरूरी नहीं कि तुम्हारे लिए भी काम करे। सर टीचर की फिर क्यों सुने? हाँ, that is a point, logical. Teacher की क्यों सुने? बिल्कुल टीचर की क्यों सुने? क्योंकि टीचर जो तुम्हारे सामने कोई भी टीचर खड़ा हो, मैं क्या कोई भी टीचर खड़ा हो, वो डेफिनेटली तुम जैसे लाखों बच्चों को पढ़ा चुका है, लाखों लाखों बच्चों को पढ़ा चुका है और हजारों हजारों बच्चों को आईआईटी भेज चुका है। उसको पता है किस तरह की दिक्कतें आती हैं, किस तरह के बच्चे होते हैं, क्या उनका माइंडसेट होता है। He knows better. जिससे तुम ज्ञान लेने जा रहे हो शायद उसकी एज उन टीचर्स के एक्सपीरियंस से भी कम हो। तो तुम बताओ मूर्ख कौन हुआ? वो जो जाकर इसकी भी सुन रहा है उसकी भी सुन रहा है, या वो जो अपने टीचर की बात मान रहा है? ये तुम डिसाइड करना, तुम्हें पता होगा। फिर इसके बाद भटकने से बचे, नेगेटिव लोगों से दूर रहें। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है भाई, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अभी तक मैंने कुछ भी अंडरलाइन नहीं किया, ये अंडरलाइन करो, नेगेटिव लोगों से दूर रहें। अक्सर तुमने कमेंट्स में पढ़ा होगा, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा, ऐसे how many of you agree, please like below. मेरा बहुत बैकलॉग है, कितने लोगों का और बैकलॉग है, प्लीज लाइक बिलो। ऐसे लोग नेगेटिव लोग होते हैं। यह जब पढ़ते लिखते नहीं है, बैकलॉग क्रिएट हो जाता है, पढ़ते लिखते नहीं है, समझ में आना बंद हो जाता है। फिर यह भीड़ में देखते हैं हमारे जैसा गधा और कौन है, हमारे जैसे पीड़ित लोग और कौन है। असल में यह लोग तुम्हारे दुख में अपना सुख ढूंढते हैं। इनको ऐसा लगता है मैं अकेला ही नहीं हूं इस भीड़ में, और भी बहुत सारे लोग हैं, और भी बहुत सारे लोग हैं। ऐसे लोगों को हमेशा एक तमाचा मारिए, उनके मुंह पर हमेशा जवाब दीजिए, हमारा तो बहुत बढ़िया चल रहा है, तेरे को ही नहीं आ रहा, तेरी प्रॉब्लम है। तब उनका मुंह इतना सा रह जाएगा। वो असल में क्या देखना चाहते हैं, आपका दुख। आप लिखो नीचे, हाँ भाई मेरा भी बहुत बैकलॉग है, मेरे भी समझ में नहीं आ रहा, तो उसे लगता है मैं अकेला गधा नहीं, और भी सारे हैं, और भी बहुत सारे हैं। तो ऐसे लोगों को जवाब यही देना चाहिए, नहीं भाई हमारा सब बढ़िया चल रहा है, तेरा ही अच्छा नहीं चल रहा, भाई तू भी मेहनत कर ले हमारी तरह, तेरा भी सही हो जाएगा। रादर देन वहां उसके कंधे पर बैठकर आप रोना शुरू कर दें। ये चीज ध्यान रखिएगा। तो इस तरह के जो भी आपको स्टूडेंट्स मिलते हैं, नेगेटिव स्टूडेंट्स, भाई मेरा बहुत खराब चल रहा है भाई, ये लोग आपके, देखो इस ऐसे लोगों से दोस्ती रखने से दो नुकसान होते हैं। एक तो ये, अगर वह पीड़ित है, वो पढ़ नहीं रहा है, बैकलॉग है, उसको कॉन्सेप्ट समझ में नहीं आ रहा, वो दिमाग लगाने के लिए तैयार नहीं है, वो मेहनत करने के लिए तैयार नहीं है, और कहीं ना कहीं आप भी वैसे ही हैं, तो फिर आप दोनों एक दूसरे को देखकर यही समझ लेते हैं कि सारी दुनिया में यही चल रहा है, हम अकेले पीड़ित नहीं है, और फिर आप मेहनत करना छोड़ देते हैं। तो पहला नुकसान यह है, ऐसे लोगों से तुरंत किनारा कर लें, दूर रहें। दूसरा नुकसान यह होता है, जब आप ऐसे लोगों से ज्यादा मतलब रखते हैं तो आप देखते हैं कि उसका बैकलॉग 4 चैप्टर का है, आपका बैकलॉग सिर्फ 1 चैप्टर का है, उसने उसे 10 कंसेप्ट समझ नहीं आया, आपको सिर्फ 2 कॉन्सेप्ट समझ नहीं आया, तो कहीं ना कहीं आप अपने आप को बेहतर मानना शुरू कर देते हैं। लेकिन सच बात यह है, नहीं भाई, तुम्हें और मेहनत की जरूरत है। तो ऐसे लोगों के साथ रहकर आप एक फॉल्स सेटिस्फैक्शन की स्टेट में आ सकते हैं। तो ऐसे दोस्तों से, आपने सुना होगा अक्सर बड़े बुजुर्ग कहते हैं, बेटा अपने से बेहतर लोगों से दोस्ती करो, अपने से बेहतर लोगों से के साथ बैठो, क्योंकि उनसे कुछ सीखने को मिलेगा। तो ये चीज ध्यान रखिएगा, ये चीज ध्यान रखिएगा। और अब राह पकड़ तू एक चला चल। देखो, आईआईटी की तैयारी करने को घर से निकलता है वो पढ़ने वाला, आईआईटी की तैयारी करने को घर से निकलता है वो पढ़ने वाला, किस पथ से जाऊं असमंजस में है भोला भाला, किस पथ से जाऊं असमंजस में है भोला भाला, रहा अलग अलग बतलाते सब, रहा अलग अलग बतलाते सब, पर मैं यह बतलाता हूं, पर मैं यह बतलाता हूं, राह पकड़ तू एक चला चल पा जाएगा अपनी मधुशाला। ध्यान से सुनिएगा मैंने क्या कहा, आईआईटी की तैयारी करने को घर से निकलता है पढ़ने वाला, किस पथ से जाऊं असमंजस में है भोला भाला, रहा अलग अलग बतलाते सब, रहा अलग अलग बतलाते सब, पर मैं ते यह बतलाता हूं, राह पकड़ तू एक चला चल पा जाएगा मधुशाला।
One batch, one teacher, one book, one book क्या वन या one batch, one teacher and one book या वन होमवर्क जो टीचर दे रहा है वो करते चलो। Believe in the power of one. जितना आप वन की पावर में बिलीव करोगे उतना ज्यादा आप सफलता के करीब पहुंचोगे। सो माइंड you, जो मैं कह रहा हूं आपको, believe in the power of one. ईश्वर एक है, एक की शक्ति में विश्वास रखिए। एक प्लेटफॉर्म, एक टीचर और एक टीचर के द्वारा बताए गए रास्ते पर ही चलिए। जो अलग अलग लोगों के बतलाने से अपना रास्ता बदलते रहते हैं वो कहीं नहीं पहुंचते, वो कहीं नहीं पहुंचते। तो ये छठा हो गया। सातवां, किसी भी सब्जेक्ट में बैकलॉग ना बनने दें। ऑनलाइन का सबसे बड़ा रोग बैकलॉग, सबसे बड़ा रोग यही है बैकलॉग। अभी भी आप देख रहे होंगे कमेंट्स में बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे जो बार बार आपको कहेंगे सर हमारा बहुत सारा बैकलॉग है, इस कारण से हम उस बैच से इस बैच में आ गए। भैया अपने आप से वादा कर लो कि बीती ताही बिसार दो, आगे की सुध लो, जो हो गया सो हो गया। अब आप मुझसे प्रॉमिस करो कि अब आप अपने आप को बदलोगे, बैकलॉग क्रिएट नहीं होने दोगे।